दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब हम अपनी किसी फ़ाइल को सर्च कर रहे होते हैं तो उसका नाम हमें ध्यान में नहीं आ रहा होता, लेकिन हमें ये ध्यान रहता है कि हमने किस डेट से किस डेट के बीच में उसको क्रिएट किया था या फिर मॉडिफाई किया था। तो आप डेट से कैसे किसी फ़ाइल को सर्च कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो विंडोज़ आपको ये फीचर देता है कि आप दो डेट के बीच में किसी फ़ाइल को सर्च कर सकें कि हाँ इस इन dates के बीच में ये फ़ाइल क्रिएट की गई थी। तो इसके लिए जस्ट सिंपल सा मेथड मैं आपको बताऊँगा। जस्ट आप फ़ाइल एक्सप्लोरर में जाएँगे, दिस पीसी में जाएँगे। अब यहाँ पर आपको जिस ड्राइव में से किसी फ़ाइल को सर्च करना हो, सपोज़ सी ड्राइव में आपको पता है कि आपने सी ड्राइव में क्रिएट की थी या फिर डी ड्राइव में क्रिएट की थी या फिर ई ड्राइव में क्रिएट की थी, तो आप उस ड्राइव में जाके जो मैं आपको आगे का स्टेप बताऊँगा वो फॉलो कर सकते हैं। या फिर आपको नहीं ध्यान है कि आपने किस ड्राइव में क्रिएट की थी तो आप डायरेक्ट यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। ठीक है, हो सकता है कि आपके पास यहाँ पे सर्च बॉक्स इस तरीके से छोटा आ रहा हो, तो इस तरीके से आप एक्सपेंड कर सकते हैं। देन यहाँ पे आप लिखेंगे डेट मॉडिफाइड। ठीक है, डेट मॉडिफाइड के बाद एक कॉलन लगाएँगे। कॉलन के बाद बिना स्पेस दिए हुए यहाँ पे आप डेट लिखेंगे, पहली स्टार्टिंग डेट। ठीक है, आपको जो अंदेशा लग रहा है कि हाँ ठीक है इन दो डेट के बीच में ये फाइल होनी चाहिए, तो पहली डेट यहाँ पे लिखेंगे। और डेट में सबसे पहले आप यहाँ पे मंथ लिखेंगे। जैसे सपोज अभी मंथ चल रहा है सितंबर, सितंबर मतलब नाइन। ठीक है, देन उसके बाद आप एक स्लैश लगाएँगे। स्लैश लगाने के बाद आप जिस डेट से जिस डेट के बीच में आप सर्च करना चाहते हैं, जैसे सपोज एक सितंबर से मैं सर्च करना चाहता हूं, देन एक और स्लैश लगाऊँगा, देन यहाँ पे ईयर, देन उसके बाद एक स्पेस देंगे, देन डबल डॉट यहाँ पे डबल पीरियड साइन यहाँ पे लगाएँगे। डबल डॉट के बाद आप एक और स्पेस देंगे। स्पेस देने के बाद अब आप जिस डेट तक सर्च करेंगे वो आप यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, और उसमें भी पहले मंथ रहेगा, मंथ, देन उसके बाद स्लैश, देन किस डेट तक, सपोज पांच सितंबर तक मुझे सर्च करना है, देन यहाँ पे स्लैश, देन यहां पर ईयर। ठीक है, तो सबसे पहले मंथ रहेगा, देन उसके बाद डेट, देन ईयर. इस तरीके से इस फॉर्मेट में आप सर्च करेंगे तो यहां पे आप देख सकते हैं कि कहां से लेके कहां तक की फाइल यहां पे आ रही है। सबसे पहले पांच सितंबर की आ रही है, यानी कि पांच सितंबर तक की सभी फाइल्स और फोल्डर मुझे यहाँ पे दिखा रहा है। उसके अलावा सबसे नीचे अगर मैं आ जाऊं तो यहाँ पर जो डेट आप देखेंगे आ, वो आप देख रहे हैं एक सितंबर। ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो डेट मैंने यहाँ पे शुरू करी थी वो सबसे नीचे और जो एंड करी थी वो सबसे ऊपर मुझे यहाँ पे रिजल्ट दिखा रहा है। इसी तरीके से यहाँ पे सपोज मैं डेट यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, फोर कर देता हूँ, चार से लेके पांच सितंबर तक। ठीक है, तो पांच सितंबर का यहाँ पे रिजल्ट मेरे पास आ ही रहा है और नीचे आ जाऊं तो मैं यहाँ पे अब मुझे चार सितंबर के रिजल्ट यहाँ पे मिल रहे हैं। यानी कि इस तरीके से मैं दो डेट के बीच जो डेटा है उसको फाइंड आउट कर सकता हूं और फिर मेरे लिए इजी हो जाएगा, बहुत सारी फाइल्स मुझे सर्च नहीं करनी पड़ेगी। तो ये था छोटा सा प्रोसेस जो आपके काम आ सकता है, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा। मैं फिर आऊंगा एक नई और अमेजिंग ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।